तो दोस्तु यह मेरा जीमेल अकाउंट इस जीमेल अकाउंट को जब भी मैं रीकावर करनी की कोशिश करता हूं तो यहाँ पर क्या होते की नमबर बेरिफाई होता है पासवोड हमें याद नहीं अगर हम कुछ अपना पासवोड जो हमें लगता है याद ए उससे अगर हम ट् पुराना डिवाइस था उस पर किलिक कीजिए वहां पर नोटिफिकेशन जाहिए वहां से पर्मिशन दीजिए जब भी आपका अकाउंट रिकावर होगा दूसरा यहां पर नंबर का आता है तो यहां पर अगर हम नंबर वाले option पर किलिक करते हैं यहां पर把它 लिखने का option आता है जो हमारा instinct number को हमने recovery के लिए इसमें एड गया था उस number को यहां पर आगर हम लिख explains yeuxसेन्ड पर किलिक करते हैं तो हमारे नं बर पर ऑटीपी तो आ जाता है जिसके पास अपना फो नंबर है उनके नमबर पर आता है तो यहां पर हम ओटीपी लिख कर एक बाष देखते हैं कि विलिख लिख लिया अब उसके बाद हम नेक्ष्ट पर किलिक करते हैं जब हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो यहां पर पर क्लिक करके कि क्या option आता है जब हम try another way पर क्लिक करते हैं तो यहां पर डारेक्ट क्लिक के आ जाता है could not sign you in यहां से हमारे account recover नहीं हो रहा है अगर आप भी इस तरीके से try करकर के परेशान होगे हो आपका account recover नहीं हुआ है तो मैं आपको एक ऐसा तरीका वताने वाला हूँ जिससे की आपका Google account 100% recover हो सकता है अगर आपने सारे step को सही से follow कर लिया तो तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आपको अपने phone में Google app open कर लेना है Google app open करने के बाद आपको search बार में आना है और यहाँ पर आपको simple लिख लेना है Gmail account recovery इसे लिखके आपको search कर लेना है तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से interface आ जाएगा सबसे उपर ही आपको एक link दिखेगा how to recover your Google account और Gmail इस पर आपको click कर देना है तो यहाँ पर आपके सामने यह interface आ जाएगा अभी आपको क्या करना है उपर आपको एक option दिखेगा improve your Google account इस पर आपको click करना है अब जब आप इस पर click करोगे तो इस प्रकार से interface आ जाएगा आपको बिल्कुल नीचे की तरफ आ जाना है यहाँ पर लिखा होगा post to the help community इस पर आपको click कर देना है अब जब आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर यह interface आएगा तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ पर लिखा होगा describe your issue इस पर आपको click करना है अब यहाँ पर आपको लिखना है Gmail account यहाँ पर आप Gmail account लिखोगे तो लिख के आएगा how to recover your Google account और Gmail इस पर आपको click कर द आपका account recover नहीं हो रहा है वो सारी चीज़े यहाँ पर लिखा होगा तो यहाँ पर आपको नीचे एक second number पर option मिलेगा can't sign in to your Google account इस पर आपको click कर देना है इस पर click करोगे तो यह interface आ जाएगा आपको इसमें अब अपनी problem बतानी है तो यहाँ पर जो हमारा problem है जिसकी कर देंगे जब इस पर क्लिक करते हैं तो यह interface आजाता है अभी यहाँ पर आपको नीची की तरफ आना है यहाँ पर लिखा होगा tips to complete account recovery step इस पर आपको click कर देना है जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यह interface आ जाएगा अब आपको account recovery page वाले option पे click करना है इस पर आपको click कर देना है जब आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपका recovery page open हो जाएगा अभी यहाँ पर आपको अपने email id को लिखना है यहाँ पर हमने अपना email id लिख लिया है email id लिखने के बाद आपको next वाले option पे click कर देना है जब आप next वाले option पे click करेंगे तो यहाँ पर ये इंटरफेस आ जाएगा अभी आपको अपने जीमेल अकाउंट का पाश्वर्ड लिखना होगा लिकिन आप में से बहुत सारे लोगों को पाश्वर्ड नहीं याद होगा तो आप क्या करोगे आपको ट्राइ अनदर बेवाले ओप्शन पे किलिक करोगे तो यहाँ पर ये 6 डिजिट का OTP आता है उसे आपको यहाँ पर लिख लेना है तो यहाँ पर OTP लिखने के बाद अब आपको क्या करना है यहां नेक्स्ट वाले ओप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यह इंटरफेस आ जाएगा यहाँ पर यहीं लिखा होता है कि जिस जीमेल पर यहाँ पर आपको बेरिफिकेशन कोड भीजता है तो अब हमारे पास वो जीमेल अकाउंट तो कहीं पर लोग इन है नहीं तो हमें वह छे डिजिट का बेरिफिकेशन कोड नहीं मिल पाएगा तो इस केस में आपको क्या करना है यहाँ पर जो आपको ट्राइए अनधर एक option दिखता है इस पर आपको क्लिक कर देना है जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है अब यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है दोस्तों अगर यह option लिख के आता है तो आप समझ जई कि आपका Google account 100% recover हो जाएगा बस यहाँ पर आपको एक mistake नहीं करना है जो बहुत सारे लोग करते हैं कि यह जो Google account है जिसे वो recover करना चाहते हैं उसी same Gmail account को यहाँ पर contact email id वाले option पर लिख देते हैं लेकिन ऐसा आपको नहीं करना है यहाँ पर आपको वो contact email id लिखना है जो आपके phone में पहले से login हो क्योंकि दोस्तों उसी Gmail account पर Google आप से contact करेगा तो यहाँ पर आपको contact email id लिख लिखने के बाद आपको next वाले option पर क्लिक कर देना है जब आप next वाले option पर क्लिक करोगे तो आपके इसी contact email id पर एक 6 डिजिट का verification code जाएगा तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से यह 6 डिजिट का verification code आता है इससे आपको copy कर लेना है सिंपल इस पर hold करना है और copy करना है उसके बाद यहाँ पर आपको इस पर paste कर देना है अब यहाँ पर यह code लिखने के बाद आपको क्या करना है next वाले option पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यह message लिख के आ जाएगा कि 48 घंटे के बाद आपके पास जो आपने contact email id डाला है उसी email id पर एक लिंक आएगा और उस लिंक पर आपको पासवर्ण रिसेट करने का option होगा तो आपको अपने जीमेल अकाउंट का नया पासवर्ण बना लेना है और आपके पास फोन नंबर है फिर आपके पास फोन नंबर पासवर्ण दोनों हो जाएगा उसी से आपका Google अकाउं रिकवर हो जाएगा